हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम class7 की आपकी गणित की वर्कशीट नंबर 5 सॉल्व करेंगे, जिसकी डेट है आपकी 20 April 2021। आज की वर्कशीट में बच्चों हम प्रायिकता पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आ, किसी भी चीज़ के, किसी भी घटना के होने की जो संभावना होती है उसे ही हम प्रायिकता कहते हैं। जैसे कोई चीज़ हो भी सकती है या नहीं भी हो सकती। जैसे उफ आज बहुत गर्मी है, शायद वर्षा होगी, और ये भी है कि नहीं आज वर्षा नहीं होगी, तो बारिश हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। अब स्टार्ट करते हैं। हर रोज़ की बातचीत में हम अक्सर प्रायिकता का उपयोग करते हैं। जैसी हमारे जीवन की में स्थितियां होती हैं जिनका घटित होना निश्चित है, कुछ ऐसी जिनका घटित होना असंभव है, तथा कुछ ऐसी जो हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती। स्थितियां होंगी या नहीं संयोग या संभावना पर निर्भर करता है। घटना के होने व ना होने का संयोग जो होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, प्रायिकता कहते हैं। प्रायिकता का फॉर्मूला होता है बच्चों, किसी घटना की प्रायिकता, घटना के संभावित परिणाम और घटना के कुल परिणाम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक क्वेश्चन से समझ लेते हैं इसे कि जब किसी सिक्के को उछाला जाता है तो इसके दो संभव परिणाम चित या पट होंगे। कोई आप सिक्का उछाल रहे हो तो उसके दो साइड्स होते हैं, तो दो हम लिख लेंगे नीचे, ठीक है। और उसके बाद कोई एक ही चीज़ आएगी, या तो चित आएगा यानी या हेड आएगा या फिर टेल आएगा, तो एक आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा वन अपॉन टू। उसके बाद है कि अगर आज मंगलवार है तो कल बुधवार होगा। यह निश्चित या समप्रायिक घटना है, क्योंकि यह निश्चित है कि कल बुधवार ही होगा। तो आज अगर मंगलवार है तो कल बुध है, आज बुध है तो कल बृहस्पति होगा, तो ये बिल्कुल निश्चित चीज़ है। निश्चित घटना की जो प्रायिकता होती है वो वन होती है, और असंभव यानी जो आ, बिल्कुल संभव नहीं है, जो बिल्कुल नहीं हो सकता, मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि आज जितने वर्ष के हम हैं उससे मतलब कल के दिन क्या हो कि हम उससे छोटे हो जाएं, तो ऐसा नहीं हो सकता, हम बड़े होंगे, तो ये होना यानी छोटा होना असंभव है, तो उसकी प्रायिकता ज़ीरो होगी, ठीक है बच्चों। जो चीज़ बिल्कुल नहीं हो सकती उसकी प्रायिकता ज़ीरो होती है। उसके बाद है मैं मध्याह्न अवकाश के समय उठूंगा। असंभव या असंप्रायिक घटना की जो प्रायिकता होती है वो क्या होती है, वो ज़ीरो होती है। उसके बाद है प्रायिकता जो होती है बच्चों वो ऋणात्मक नहीं हो सकती और एक से ज़्यादा भी नहीं हो सकती। आपको ध्यान रखना है कि प्रायिकता ना तो ऋणात्मक होती है और ना ही एक से ज़्यादा होती है। उसके बाद आपके लिए क्वेश्चंस दिए गए हैं, बताइए कि निम्नलिखित में किसका होना सब निश्चित है, किसका होना असंभव है तथा कौन हो भी सकता है परंतु निश्चित नहीं। तो सबसे फर्स्ट है कि आज आप कल से अधिक आयु के हैं, तो बिल्कुल एक दिन ज़्यादा हो गया ना हमारा, तो हम इसका आंसर लिखेंगे निश्चित। सेकंड है एक सिक्के को उछालने पर चित आएगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है, पट भी आ सकता है, तो आप लिखोगे हो भी सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं। उसके बाद है एक पासे को फेंकने पर आठ आएगा, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है, क्योंकि आठ तो आ ही नहीं सकता, हमारे पासे में तो छः ही नंबर होते हैं, तो आप लिखोगे असंभव, ठीक है।
फिर नेक्स्ट है अगली ट्रैफिक लाइट हरी दिखेगी, तो ज़रूरी नहीं कि हरी दिखेगी, लाल भी दिख सकती है, तो आप इसमें क्या लिखोगे, हो भी सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं। कल बादल घिरे होंगे, ज़रूरी नहीं है कि बादल घिरे होंगे, शायद बहुत तेज़ ऐसा हो जाए धूप निकल जाए, तो आप इसमें भी लिखोगे हो भी सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं, ठीक है। फिर क्वेश्चन सेकंड सॉल्व करते हैं बच्चों। एक पासे को एक बार फेंका गया, निम्नलिखित की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो सबसे फर्स्ट है दो से बड़ी संख्या आने की, तो आप इसका आंसर निकालोगे इस तरह से। आंसर नंबर फर्स्ट लिखना बच्चों ऐसे, ठीक है, सबके आंसर आप ऐसे लिख देना, मैं एक बता देती हूँ। तो दो से दो दो से बड़ी संख्या, तो एक पासे में दो से बड़ी जो संख्याएं होती हैं हम वो लिख लेते हैं। कौन कौन सी संख्या होती है बच्चों, तीन होती है, चार होती है, पाँच होती है, छः। तो पासे में जितनी टोटल संख्या होती है उसको हम नीचे लिख लेंगे और ऊपर लिख देंगे फोर, ठीक है, क्योंकि चार बड़ी संख्या है। इसके बाद आप इसको काट भी सकते हो, तो आंसर आ जाएगा two upon three, same number से काटते हैं ऊपर नीचे, ठीक है। उसके बाद आंसर नंबर सेकंड देखते हैं। आंसर नंबर सेकंड है भाज्य संख्या आने की। तो भाज्य संख्या आने की संभावना, तो भाज्य संख्या हमारी तीन है, तीन बटा छः, ठीक है। तो इसको भी काटोगे तो आपका आंसर आ जाएगा वन अपॉन टू। आप ऐसे ही लिखोगे भाज्य संख्या आने की। भाज्य संख्याएं कौन सी होती है बच्चों, जो कि एक मतलब दो या दो से अधिक संख्याओं से कटती हैं, उसे हम भाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है। जैसे छः है तो छः एक की टेबल में भी आता है, दो की टेबल में भी आता है, तीन की टेबल में आता है, खुद छः की टेबल में भी आता है, तो इसे भाज्य संख्या कहते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा नंबर होता है जैसे कि सात है जो एक की टेबल में आता है या सेवन खुद की टेबल में आता है, तो इसे अभाज्य कहते हैं। आपको ध्यान रखना है कि जो खुद की टेबल में आए और वन की टेबल में आ, आता है उसे अभाज्य कहते हैं, और जो एक से ज़्यादा, दो से ज़्यादा टेबल्स में आता है, पहाड़े में आता है, तो उसे हम अभाज्य कहते हैं, ठीक है। फिर अगला है विषम संख्या आने की, तो इसमें भी आपका हो जाएगा थ्री अपॉन सिक्स, ठीक है। विषम संख्या हमारी तीन है और यहाँ पे आपका कट के आ जाएगा एक बटा दो, ठीक है। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसमें विषम संख्याएं कौन सी है, एक दो तीन, इसीलिए हमने तीन बटा छः और उसको काट दिया तो वन अपॉन टू आ गया। फिर लास्ट है सम अभाज्य संख्या आपको बतानी है, तो इसमें इसका तो सिंपल सा है वन अपॉन सिक्स ही इसका आंसर आएगा, ठीक है। तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट, आई होप आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना बच्चों, और चैनल अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। Thank you so.